निराश न हो, क्योंकि इश्वर को तुम्हारी चिंता है, वह जल्द अपना कारे करेगा। आज जितने भी लोग इस पूरी प्रार्थना को सुने और अपनी समस्या का समाधान मांगे, उन सभी की प्रार्थना को तू जरूर पूरी करना है प्रभु परमेश्वर। आज इस प्रार्थना द्वारा तू अपना चमतकार दिखा। आए प्रार्थना करें। तू बड़ा ही सामर्थी और दयालू पिता है, हम तेरे नाम की तारीफ और धन्यवाद करते हैं। तू सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, राजाओं का राजा और प्रभों का प्रभो है। तू हमें हमारे सारे पापों और गुनाहों के लिए एक शमा कर, हमारे जो भी रुके हुए काम है, वो पूरे हो जाए, और जो कामों में अरंगे आ रहे हैं, वो भी दूर हो जाए। जितने भी रुके हुए कारे हैं, वो प्रभु यीशु के नाम से सफल हो जाए, और सारे बंधन दूर हो जाए, हमारे दुष्मनों के दिल साफ हो जाए, और बैरी है, उनका मन शांत हो जाए, सारी जलन और नफरत दूर हो जाए, सब के बीच एक शांती का माहौल बन प्रभु आज आपके जीवन में कारे करे। हम तेरे आदर्शों के साथ हमारी सेवा करने की इच्छा करते हैं ताकि हम इस जगह को प्रेम से भरा हुआ बना सकें। हमारे परिवार में लोग बीमार हैं। हमारा सहारा है, तू नहीं तो और कौन है हमारा इस दुनिया में संभालने वाला। हमें संभाल ले, अपनी पवित्र आत्मा हमारे उपर भेज। प्रभु, हम तेरे साथ चलने का संकल्प करते हैं और हम तुझसे मिले अनंत आशिरवात की प्रतीक्षा करते हैं। हे क्रिपा का सागर, हमें तेरी सत्यता, प्रेम और आत्मा के आदर्शों की और प्रवरित्ती करने की शक्ती दे। तू ही हमारी शक्ती और रक्षक है, हे प्रभु, और हम तुझे सर्वोप्री मान कर तेरी आराधना करते हैं। तेरी इच्छा के अनुसार ही हम चलते हैं और तेरी आत्मा के साथ एक रूप होते हैं। और हमें खाली हाथ ना जाने दे, हम आज यह विश्वास करते हैं, कि हमारी प्रार्थना ग्रहन की जा चुकी है, इस विश्वास के साथ हम अपनी इस प्रार्थना का अंत करते हैं, हमारे प्रभु यी शुक्रीस्त के नाम से, आमीन.